स्वागत है पब्लिक नॉलेज न्यूज़ में। नई इनकम टैक्स रिजिम या पुरानी आपके लिए क्या है ज़्यादा फायदेमंद? इनकम टैक्स की पुरानी रिजिम, जिसे छूट वाली व्यवस्था भी कहा जाता है, में करदाता अपनी आय पर तमाम तरह की कटौतियों और छूटों का लाभ उठा सकते हैं। इसमें सेक्शन एटी सी के तहत निवेश, एटी डी में इंश्योरेंस प्रीमियम का भुगतान आदि शामिल है। नई रिजिम में इस तरह की छूट को शामिल नहीं किया गया। यही वजह है कि जो लोग नई तरह के इन्वेस्टमेंट करते हैं, उनके लिए पुरानी व्यवस्था अच्छी मानी जाती है। सूर्यकुमार यादव ने बचपन के कोच के लिए बढ़ाया मदद का हाथ, जीता फैंस का दिल। सूर्यकुमार यादव के बचपन के कोच अशोक असलकर को चौबीस साल बाद नौकरी से निकाल दिया गया है। असलकर को दस हज़ार प्रति माह मिल रहे थे। असलकर ने सूर्यकुमार को मैसेज करके अपनी स्थिति के बारे में बताया। सूर्यकुमार ने उस व्यक्ति से बात करना बंद कर दिया है जिसके असलकर की नौकरी छीन ली थी। असलकर अब सूर्यकुमार की मदद से एक क्रिकेट अकेडमी खोलने की योजना बना रहे हैं। हार्दिक के घरेलू क्रिकेट न खेलने पर भड़के पूर्व कोच, लगाई जमकर लताड़। भारतीय ऑलराउंडर हार्दिक पांड्या पर बड़ौदा के पूर्व कोच डेव वाटमोर ने हमला बोला है। वाटमोर ने कहा कि हार्दिक पांड्या को बड़ौदा का ऑलराउंडर कहना अजीब है, क्योंकि उसने वर्षों से इस टीम के लिए कोई मैच नहीं खेला है। बता दें, हार्दिक पांड्या ने 2018 से अपनी घरेलू टीम बड़ौदा के लिए कोई मैच नहीं खेला है। बीसीसीआई अगले साल होने वाली चैंपियंस ट्रॉफी के लिए हार्दिक की फिटनेस की निगरानी करेगा। चैंपियंस ट्रॉफी में भारत का पाकिस्तान में नहीं खेलने की स्थिति में आईसीसी ने की तैयारी। बीसीसीआई ने हमेशा ही कहा है कि पाकिस्तान में क्रिकेट खेलना पूरी तरह से भारत सरकार का निर्णय है। पीसीबी ने चैंपियंस ट्रॉफी के मसौदा कार्यक्रम में भारत के सभी मैचों की मेजबानी लाहौर में करने का सुझाव दिया है। वहीं पीसीबी ने अब टूर्नामेंट के कार्यक्रम को अंतिम रूप देने और घोषित करने तथा बीसीसीआई से यह पुष्टि प्राप्त करने का काम आईसीसी पर छोड़ दिया है कि भारत टीम पाकिस्तान की यात्रा करेगी या नहीं। ग्रामीण रोजगार और कौशल का खा गया ध्यान, एसबीआई चेयरमैन ने बजट को बताया समावेशी। देश की टॉप बैंक एसबीआई के चेयरमैन दिनेश कुमार खारा ने बजट 2024 की सराहना की और विश्वास जताया कि प्रस्तावों से खपत वृद्धि को बढ़ावा मिलेगा। दिवेश दिनेश कुमार खारा ने इसे समावेशी बजट बताते हुए कहा कि इन प्रस्तावों से अर्थव्यवस्था में सुस्त पड़ती खपत गतिविधि को बढ़ावा मिलेगा। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री आवास योजना जैसी घोषणाओं से बैंकों को मदद मिलेगी, जिससे ऋण वृद्धि को बढ़ावा मिलेगा। बजट 2024 उत्तर प्रदेश को इस बार क्या क्या मिला? मंगलवार को पेश हुए मोदी 3.0 के पहले पूर्णकालिक बजट में उत्तर प्रदेश को सबसे ज़्यादा धनराशि मिली है। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने बजट पेश किया, जिसमें यूपी के लिए 2.23 लाख करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। बिहार को 1.25 लाख करोड़ रुपए मिले हैं। सीएम योगी आदित्यनाथ ने बजट का स्वागत करते हुए कहा कि यह बजट विकसित भारत, आत्मनिर्भर भारत के निर्माण का आर्थिक दस्तावेज है। लड़खड़ाती सरकार का लड़खड़ाता बजट, मोदी सरकार पर कपिल सिब्बल ने कसा तंज। राज्यसभा सदस्य कपिल सिब्बल ने पेश किए गए केंद्रीय बजट में बिहार और आंध्र प्रदेश के लिए वित्तीय पैकेज को लेकर पीएम नरेंद्र मोदी के नेतृत्व वाली केंद्र सरकार पर कटाक्ष करते हुए कहा कि जेडीयू और टीडीपी की बैसाखी पर खड़ी सरकार दोनों राज्यों को फायदा पहुंचाने के लिए मजबूर है। उन्होंने कहा कि वित्त मंत्री द्वारा पेश किए गए बजट की कहानी यह है कि वह लड़खड़ाती सरकार का लड़खड़ाता बजट है। बजट के बाद वित्त मंत्री से मिलने पहुंचे एनडीए नेता, बिहार के लिए दोहराई ये मांग। बिहार के एनडीए नेताओं के प्रतिनिधिमंडल ने मंगलवार को केंद्रीय वित्त मंत्री सीतारमण से मुलाकात की। बिहार को बजट के माध्यम से मिली सौगातों के लिए एनडीए नेताओं ने उसके प्रति आभार जताया और धन्यवाद कहा। एनडीए नेताओं ने बिहार को मिले अट्ठावन पॉइंट नौ सौ करोड़ की मदद की चर्चा के साथ ही बिहार के बिहार को विशेष पैकेज दिए जाने की मांग रखी। बैठक में उन्होंने कहा कि बिहार की आर्थिक कमजोरी ऐतिहासिक कारणों से है। वंदे भारत से भी जल्दी पहुंचेंगे पटना से पूर्णिया, मात्र चार घंटे में तय होगी दूरी। केंद्रीय बजट में पटना पूर्णिया एक्सप्रेस वे को मंजूरी मिली है। 200 किमी लंबा यह एक्सप्रेसवे पटना से पूर्णिया की दूरी दो घंटे में तय करने में मदद करेगा। 120 किलोमीटर घंटा की रफ्तार से चलने वाले इस एक्सप्रेसवे के लिए दस हज़ार करोड़ रुपए का बजट आवंटित किया गया है, जिसमें पाँच हज़ार करोड़ रुपए ज़मीन अधिग्रहण के लिए होंगे। ज़मीन अधिग्रहण की प्रक्रिया जल्द शुरू होगी। रेल मंत्री का तोहफा, मिडिल क्लास और गरीब परिवारों के लिए खुशखबरी। केंद्रीय बजट में रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने घोषणा की कि रेलवे अगले तीन वर्षों में दस हज़ार नए नॉन सी एसी कोच बनाएगी, जिसमें मध्यम वर्ग और कम आय वाले परिवारों को सस्ती यात्रा सुविधा मिलेगी। बता दें 2014 से पहले रेलवे का पूंजीगत व्यय पैंतीस हज़ार करोड़ रुपए था, जो आज बढ़कर दो पॉइंट बासठ लाख करोड़ रुपए है। रेलवे ने चालीस हज़ार किलोमीटर ट्रैक का विद्युतीकरण और इकतीस हज़ार किलोमीटर का नए ट्रैक का निर्माण किया। आईपीएल 2024 हार्दिक पांड्या को छोड़ने का प्लान बना रही है मुंबई इंडियंस। आईपीएल के अठारहवें सीजन की तैयारियों के बीच खबर है कि मुंबई इंडियंस हार्दिक पांड्या को ट्रेड करने पर विचार कर रही है। पांड्या को पिछले सीरीज में ही मुंबई ने ट्रेड करके अपनी कप्तानी सौंपी थी, लेकिन टीम का प्रदर्शन निराशाजनक रहा था। पांड्या ने एक सौ सैंतीस आईपीएल मैचों में 2525 रन बनाए हैं और चौंसठ विकेट भी लिए हैं। इसके अलावा खबर है कि गुजरात टाइटंस के कोच आशीष नेहरा भी टीम छोड़ सकते हैं। काठमांडू के अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर क्रैश हुआ विमान, प्लेन में सवार 19 में से 18 की मौत। नेपाल की राजधानी काठमांडू के त्रिभुवन अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर बुधवार सुबह अडानी उड़ान भरने के दौरान एक निजी एयरलाइंस कंपनी का विमान दुर्घटनाग्रस्त हो गया, जिसमें 19 लोग सवार थे, जिसमें 18 लोगों की मौत की बात सामने आई है। विमान पोखरा जो जा रहा था और सुबह करीब 11 बजे दुर्घटनाग्रस्त हो गया। हवाई अड्डे पर तैनात एक सुरक्षा अधिकारी ने बताया कि विमान के पायलट को अस्पताल ले गया है। शेफाली वर्मा ने सुधारी गलती, 26 गेंदों पर ठोकी फिफ्टी, खास लिस्ट में लिखवाया नाम। भारतीय महिला क्रिकेट टीम की सलामी बल्लेबाज शेफाली वर्मा ने नेपाल के खिलाफ एशिया कप 2024 के मैच में तूफानी अर्धशतक ठोका है और साथ ही खास लिस्ट में अपना नाम भी लिखवा लिया है। शेफाली ने इंटरनेशनल क्रिकेट में अपने 300 रन पूरे कर लिया है। टेस्ट में उन्होंने पाँच मैचों में पाँच सौ सड़सठ रन। वनडे में उन्होंने 26 मैचों में पाँच सौ अट्ठासी रन और उनासी टी ट्वेंटी मैचों में अठारह सौ उनहत्तर रनों से ज़्यादा रन बना एक मुकाम हासिल किया है। ऐश्वर्या राय और अभिषेक बच्चन का होगा ग्रे डिवोर्स, क्या होता है ग्रे तलाक? पिछले काफी दिनों से अफवाहें हैं कि बच्चन परिवार और ऐश्वर्या राय के बीच दरार आ चुकी है। इस बीच कुछ दिन पहले अभिषेक बच्चन ने एक तलाक की पोस्ट लाइक की थी, जिसके जिससे भी इस बात को हवा मिली। वह तस्वीर ग्रे डिवोर्स से संबंधित थी, जिसमें टूटे दिल की फोटो बनी थी। फोटो के कैप्शन में लिखा है, तलाक किसी के लिए भी आसान नहीं होता। कौन हमेशा खुश रहने के सपने नहीं देखता। मोहम्मद शमी आत्महत्या करना चाहते थे, दोस्त ने किया खुलासा, उन्नीसवें फ्लोर पर था गेंदबाज। टीम इंडिया के तेज गेंदबाज मोहम्मद शमी ने कुछ साल पहले आत्महत्या करने की सोची थी। उसके दोस्त उमेश कुमार ने यह बड़ा खुलासा किया है। मोहम्मद शमी पाकिस्तान के साथ फिक्सिंग के आरोपों से बुरी तरह टूट गए थे। उसमें ने, उमेश ने कहा, मोहम्मद शमी ने उस रात कहा कि मुझे आप मार लो, सज़ा दो या फांसी दे दो, मैं हर चीज़ के लिए तैयार हूँ, लेकिन पाकिस्तान के साथ फिक्सिंग का आरोप मुझसे बर्दाश्त नहीं होगा। बजट 2024 विशेष पैकेज पर नीतीश कैसे पड़े चंद्रबाबू पर भारी। केंद्र सरकार के बजट में बिहार और आंध्र प्रदेश को सबसे ज़्यादा धन मिला है। बिहार के नीतीश कुमार ने आंध्र के चंद्रबाबू नायडू को पछाड़ते हुए विशेष पैकेज हासिल किया। बारह सांसदों वाले नीतीश को उनसठ हजार करोड़ जबकि सोलह सांसदों वाले नायडू को पंद्रह हजार करोड़ मिले। नीतीश ने कहा कि विशेष राज्य का दर्जा न मिलने पर उन्होंने विशेष पैकेज की मांग की थी, जिसे केंद्र सरकार ने स्वीकार कर लिया है।